हेलो फ्रेंड्स, आज हम डिस्कस करेंगे जो NVS PGT COMMERCE 2023 में अभी लास्ट दिसंबर में जो हुआ था उसका पेपर हम डिस्कस करेंगे, जो कि हमारा हेल्पफुल होगा किसमें, पीजीटी कॉमर्स में जो केवीएस का उसमें कुछ हेल्प मिल सकती है, उससे रिलेटेड आज हम इसको डिस्कस करेंगे इस क्लास में। तो स्टार्ट करते हैं, ज़्यादा टाइम ना लेते हुए स्टार्ट करेंगे विद फर्स्ट क्वेश्चन। और अगर आपको सेशन वीडियो क्लास पसंद अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक शेयर जरूर कीजिएगा। अब इसका हिंदी वर्जन मेरे पास अवेलेबल नहीं था, क्योंकि जहाँ से मेरे को पेपर मिला तो वहाँ से भी मेरे को इंग्लिश मीडियम में ही मिला, तो हिंदी वालों के लिए थोड़ा माफ़ी चाहूँगा। मेरी कोशिश रहेगी अब किसी भी नेक्स्ट एग्जाम की तैयारी में क्या चीज़ हिंदी भी आप लोगों के साथ लेकर के आई जाए, बाइलिंगुअल लेकर के आए जाएगा क्वेश्चंस। तो हम स्टार्ट करते हैं विद फर्स्ट क्वेश्चन, ज़्यादा देर ना करते हुए। A portion of that and called share capital of the company that can be called only in the event of wind up of the company. वो कैपिटल जो कंपनी बंद होते टाइम मंगाती है उस कैपिटल को हम क्या बोलते हैं? Uncalled capital, subscribed capital, reserve capital या कैपिटल रिजर्व। तो उसको हम क्या बोलते हैं? रिजर्व कैपिटल। और ये पार्ट रहती है अनकॉल्ड कैपिटल का, क्या है पार्ट है। और जब कंपनी वाइंड अप होती है उस टाइम ये कैपिटल मंगाती है, तो उस पैसे को जब तक वो बचा करके रखती है उसको हम क्या बोलते हैं? रिजर्व कैपिटल। बात आती है कि कैपिटल रिजर्व क्या होता है। कैपिटल रिजर्व वो प्रॉफिट है जो कैपिटल प्रॉफिट से एक तरफ हमने रखा हुआ है, ये सेपरेट रखा हुआ है, और वो केवल कैपिटल लॉसेस को पूरा करने के लिए ही उस रिजर्व का यूज किया जाएगा, उसको बोलते हैं हम कैपिटल रिजर्व। अनकॉल्ड कैपिटल क्या होती है? वो कैपिटल जो कंपनी ने अभी नहीं मंगाई है, वो नहीं मंगाई है मतलब शेयर होल्डर से कॉल्ड अप नहीं किए। सब्सक्राइब्ड कैपिटल जो कैप-, ए, जो शेयर होल्डर्स ने क्या कर ली है, सब्सक्राइब कर ली है, उसको हम क्या बोलते हैं? Subscribe capital. अब बात आती है कि नेक्स्ट क्वेश्चन में बोला है X limited invited application of 75,000 equity shares. कितने के लिए? 75,000 इक्विटी शेयर्स के लिए। 10 रुपए का एक था, प्रीमियम थी 2 रुपए पे। कितना था प्रीमियम? 2 रुपए पे। Share payable with application, application कितनी आ गई? 1,40,000 वर रिसीव, ठीक है। And applicants who applied 8,000 shares paid his entire share money, पूरा का पूरा पैसा दे दिया। टाइम ऑफ एप्लीकेशन, एप्लीकेशन के साथ उसने पूरा का पूरा पैसा क्या दे दिया। What amount of application money received by the company considering the amount of payable to the company including premium. तो कितना पैसा दिया उन्होंने? 7,750 से 6,84,000, 7 लाख। तो अब देखिए कितनी एप्लीकेशन आई थी हमारे पास, कितनी आई थी?
One lakh forty thousand application आई थी। और एप्लीकेशन के साथ उसने कितना पैसा मंगाया है भाई? दस रुपए का था, एट टू रुपीज पर प्रीमियम था। एप्लीकेशन आई थी कितना, एंड एप्लीकेंट्स हु अप्लाइड इतने के लिए। All the what amount of application we received by the company consider the amount payable on application, application including premium, premium के साथ, प्रीमियम के साथ कितना रुपए मंगाया था उसने, जल्दी बताओ, कैलकुलेट करो जल्दी से। तो कितना हो गया? सेवन लाख। कितना हो गया? सेवन लाख। तो उसका one lakh forty thousand share holders ने दिया। और उसके बाद बोला कि एट थाउजेंड शेयर होल्डर्स ऐसे थे जिसने बाकी का रिमेनिंग पैसा भी दे दिया। तो इसका मतलब एट थाउजेंड शेयर होल्डर्स ने बाकी रिमेनिंग का भी पैसा दे दिया। तो इसका मतलब दस रुपए का शेयर था और उसको कितने पे इशू किया है? बारह पे। तो पांच तो कंपनी ने मंगा लिया। तो इसका मतलब कि अब कितना और बच गया, पांच मंगाने के बाद कितना और बच गया, तो इसका मतलब कितना बच गया हमारे सात रुपए के और हिसाब से हमारा बच गया। तो इसका मतलब कि फिफ्टी सिक्स थाउजेंड रुपीज ऐसे थे जिन्होंने आठ हजार शेयर होल्डर्स ने जिसने एप्लीकेशन के साथ दे दिए। तो टोटल पैसा कितना आया? Seven lakh fifty six thousand. Answer two is the right answer. Next इसके बाद बोला है calls in advance. Calls in advance is presented under the which of the following head of sub head in balance sheet. कहाँ दिखाया जाएगा? Schedule three part first company act के करंट लाइबिलिटी में trade payables, current liability, short term loans and advances, current liability, other current liability, non current liability, other non current liability. इसका मतलब कि नॉन करंट लाइबिलिटी में तो दिखाया नहीं जाएगा, ट्रेड पेबल वो है नहीं, लॉन्ग टर्म एडवांस है नहीं, तो वो क्या है? करंट लाइबिलिटी और अदर करंट लाइबिलिटी हेड में दिखाया जाएगा। कहाँ दिखाया जाएगा? करंट लाइबिलिटी में और अदर करंट लाइबिलिटी में। नेक्स्ट है which of the following accounts is debited at the time of payment of tax deducted at source. तो वो कहाँ दिखाया जाता है, डेबिट किया जाता है डिबेंचर होल्डर अकाउंट में? नहीं भाई। डिबेंचर अकाउंट में नहीं भाई। बैंक अकाउंट में नहीं। तो कहाँ किया जाता है? टैक्स डिडक्टेड एट सोर्स पे क्या किया जाता है? डेबिट किया जाता है जब उसकी पेमेंट की जाती है तब। नेक्स्ट क्वेश्चन है while preparing cash flow statement, जब हम कैश फ्लो स्टेटमेंट बनाते हैं, dividend paid by financial company, dividend paid by financial company enterprises will be considered, कहाँ कंसीडर्ड किया जाएगा? ऑपरेटिंग में, इन्वेस्टिंग में, फाइनेंसिंग में, बोथ ऑपरेटिंग। तो वो किया जाएगा किसमें? फाइनेंसिंग में। हमेशा याद रखना डिविडेंड पेड चाहे वो फाइनेंशियल हो नॉन फाइनेंशियल हो, तो वो हमेशा कहाँ आएगा? फाइनेंशियल एक्टिविटी में ही आएगा। तो ये था हमारा इसका आंसर। क्वेश्चन नंबर सिक्स पे आप चलते हैं। क्या बोला है क्वेश्चन नंबर सिक्स हमारा, क्या बोला है देखिए, on thirty first March, on thirty first March two thousand twenty two को, on thirty first March two thousand twenty two को डेढ़ लाख के क्या थे? डेटर्स थे। ठीक है भाई, डेढ़ लाख के डेटर्स थे, कोई बात नहीं। हमारा प्रोविजन बनाया हमने थ्री लाख, ए, थ्री थाउजेंड का, किसका? बैड डेट्स का। On the about date admitted new partner admit कर लिया। It was decided to write off the bad debts, write off rupees two thousand at bad debts and maintain provision. Provision बनाना है फाइव परसेंट की रेट से। Bad debts and provision for doubtful debts debtor. ठीक है, by which of the following amount revaluation की जाएगी, किस अमाउंट से रीवैल्यूएशन करी जाएगी ये हमें बताना है। किस अमाउंट से हमें क्या करनी जाएगी, रीवैल्यूएशन की जाएगी, ये हमने क्या बताना है। तो इसका मतलब पांच परसेंट की रेट से रिवैल्यूएशन करना will be debited to maintain provision for bad debts reserve on five percent debtors. तो ठीक, ठीक है भाई, पांच परसेंट की रेट से बनाना है मेरे पास, ठीक है भाई, ओके। और अब बात आती है कि कितना आएगा, sixty four hundred, seventy five hundred, seventy four thousand, sorry seventy, seven hundred four, seven thousand four hundred, eight thousand four hundred. जल्दी बताओ इसका आंसर कितना होगा। इसका आंसर होगा कितना, six thousand four hundred with the right answer. Next question हमारा आता है एबीसी। एबीसी है क्या चीज, वर पार्टनर्स, पार्टनर प्रॉफिट लॉस बांटते हैं तीन दो पांच में, ठीक है भाई। बी रिटायर हो जाता है, न्यू प्रॉफिट रेशियो आता है उनका पांच तीन, पांच तीन में आ गया, ठीक है भाई। B retirement the goodwill, goodwill का वैल्यूएशन कितना गया है, तीन लाख गुडविल का वैल्यूएशन किया गया। It was decided that goodwill without opening goodwill by which amount of capital account partners will be debited and credited to B's account में। अब इससे पहले सबसे पहले हमने क्या निकालना पड़ेगा, सबसे पहले हमें उसका क्या निकालना पड़ेगा, सबसे हमें उसकी गुडविल का हिस्सा निकालना पड़ेगा, यस या नो। क्या निकालना पड़ेगा, उसकी गुडविल का हिस्सा। और उसके बाद हमें देखना पड़ेगा गेनर टू सेक्रीफाइजर में कितना है, तो इसका आंसर कितना आएगा, debit A's capital account nine thousand seven hundred fifty. ये आप लोग निकाल करके देख लेना कितना आएगा, नाइन थाउजेंड सेवन हंड्रेड फिफ्टी। कितना आएगा, नाइन थाउजेंड सेवन हंड्रेड फिफ्टी। कौन गेन कर रहा है, एंट्री बनेगी हमारी gainer to sacrificer, A capital account debit to B's capital account और टू सीज कैपिटल अकाउंट, ये एंट्री हमारी बनेगी। एक बार चलो मैं इसका मैं बता देता हूँ, सिक्स का सिक्स थाउजेंड फोर हंड्रेड कैसे आएगा। देखो हमारे पास बैड डेट्स हमारे पास गिवन है डेढ़ लाख के, प्रोविजन ओल्ड प्रोविजन हमारे पास गिवन है, न्यू बैड डेट्स गिवन है। तो कैसे करना है, बैड डेट्स, बैड डेट्स हमारे पास कितने का हुआ है, टू थाउजेंड का। Add new provisions, new provisions कितना है हमारा, एक लाख पचास हजार रुपये से माइनस दो हजार हो गया, तो इसका मतलब कि one lakh forty eight thousand का क्या बनाना है, फाइव परसेंट बनाना है। तो ये आ गया हमारा सेवन थाउजेंड फोर हंड्रेड, तो टोटल हो गया हमारा नाइन थाउजेंड फोर हंड्रेड। इसमें से हम क्या कर देंगे, लेस कर देंगे ओल्ड प्रोविजन। ओल्ड प्रोविजन कितना था, थ्री थाउजेंड का, तो आंसर हमारा कितना आएगा, six thousand four hundred will be the right answer. Next हमारा क्वेश्चन जाता है एट्थ क्वेश्चन।
एट्थ क्वेश्चन क्या बोल रहा है, on first March 2021 bills receivable account था हमारा कितने का, दस हजार रुपए का। ऑन थर्टी फर्स्ट मार्च 2020 को वो हमारा कितना रह गया, 8,000 का। During the year ended the bills receivable कितने का हुआ है, 4,000 वर dishonour and bills receivable of 24,000 were honoured. मतलब कि इतने का तो डिसऑनर हो गया और इतने का हमारे पास ऑनर्ड हो गया, मतलब मिल गया। The amount of bill receivable during the year, तो ड्यूरिंग द ईयर में कितना बिल मिला वो हमें बताना है। तो सिंपल सा है कितना मिलेगा, 36, 28, 8,000, 26,000। सिंपल सा है कितना मिलेगा इसका, 26,000 का हमारे पास पैसा आ गया, ये इतना हमारे पास बिल मिल गया। अब बात आती है कि what is the which of the following is the statement is correct with respect of accounting information. Information के लिए क्या बताया गया, हमें पता है अकाउंटिंग इंफॉर्मेशन सिस्टम है पार्ट किसका, मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन का। तो यही है कि अकाउंटिंग इंफॉर्मेशन क्या है, सिस्टम है किसका, पार्ट है किसका, मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन का। मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम नहीं है, अकाउंटिंग इंफॉर्मेशन सिस्टम है। डिविडेंड पे आउट रेशियो किसके बारे में बताता है, लिक्विडिटी के बारे में, सोल्वेंसी के बारे में, टर्नओवर के बारे में या प्रॉफिटेबिलिटी। हमें पता है डिविडेंड पे आउट रेशियो किसके बारे में बताता है, प्रॉफिटेबिलिटी रेशियो के बात-, बारे में बताता है। In investment qualities cash equivalent, cash equivalent बताता है ओनली विच है शॉर्ट टर्म, 1 मंथ और लेस देन 2 मंथ और लेस, 3 मंथ और लेस या 4 मंथ। तो कैश एंड कैश इक्विवेलेंट बताता है इसमें कितने महीने का लेना है, 3 मंथ और उससे कम का, 3 मंथ और less than 3 month. Which of the following concept of accountancy state that conscious approach should be adopted as certain income so that profit are not overstated? तो कौन सा बताता है, मटेरियल तो सारा प्रिंसिपल बताता है, ऑब्जेक्टिव भी नहीं बताता, कंसिस्टेंसी नहीं बताता, क्या बचेगा इसमें, ऑप्शन को एलिमिनेट करना भी सीखो भाई। मटेरियलिटी इसके बारे में नहीं बताएगा, प्रॉफिट एंड लॉस के बारे में, ऑब्जेक्टिव भी नहीं बताता, कंसिस्टेंसी भी क्या बताता है, कंजर्वेटिज्म। नेक्स्ट हमारा आता है 13, goods distribute as a free sample, free sample बांट दिया, will be recorded in the which of the following subsidiary book. तो कहाँ रिकॉर्ड किया जाएगा, तो ये कहाँ रिकॉर्ड किया जाएगा, सेल्स बुक में रिकॉर्ड नहीं किया जाएगा, परचेज बुक में रिकॉर्ड नहीं किया जाएगा, परचेज रिटर्न में, तो कहाँ रिकॉर्ड किया जाएगा, ये रिकॉर्ड किया जाएगा किसमें, जर्नल प्रॉपर में। कहाँ पे रिकॉर्ड किया जाएगा, जर्नल प्रॉपर में। नेक्स्ट हमारा आता है इक्विटी ऑफ द कैपिटल कितना है, 1.5 लाख है। It's bad debts, bad debts हो गया हमारे पास कितने का, 5 लाख का। कितने का हो गया, 5 लाख का। What is the additional amount long term loan हमें लेना पड़ेगा that the company can go maintain its डेप्ट इक्विटी रेशियो बनाए रखे। तो इसका मतलब कि हमारा डेप्ट अपॉन इक्विटी हमारे पास गिवन है, डेप्ट अपॉन इक्विटी हमारे पास गिवन है डेढ़ लाख, सॉरी पांच लाख अपॉन डेढ़ लाख, और इनका ratio zero point five one is to one, ये रेशियो हमारे पास गिवन है। कितना गिवन है। अब हमें इनका रेशियो है और हमें कहाँ तक बनाना है, ये बनाना है, इसमें क्या बोला है zero point five is to one में बनाना। अभी तो ये कितना है, तीन जीरो से तीन जीरो, एक जीरो से एक जीरो, तो ये हो गया five by one by three. तो ये हमारा रेशियो कितना गिवन है, पॉइंट जीरो थ्री गिवन है। तो इसका मतलब, इसका मतलब अब हमें ये रेशियो लेकर के जाना है कहाँ तक, 0.51 तक। तो इसका मतलब कि हमें किसमें इंक्रीज करना पड़ेगा, तो इसका मतलब हम अगर किसमें डेढ़ लाख में ढाई लाख रुपए ऐड करेंगे तो हमारा रेशियो कितना चलेगा, zero point five one is to one. आप इसको अगर वैसे भी नहीं आता तो एक आप काम करिएगा, इसको ऑप्शंस को रख करके पुट आउट करके भी आप निकाल सकते हो। अगर किसी को नहीं पता है तो वो डायरेक्टली हमें पता है भाई ऊपर वाला क्या करेंगे, ज्यादा करेंगे तो नीचे वाला ऑटोमेटिकली कम रहेगा, तो हमारा रेशियो ऑटोमेटिकली इंक्रीज होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास क्या बोला है, देखो जी लिमिटेड इनवाइटेड एप्लीकेशन दस हजार की थी, ठीक है, प्रीमियम पैसा चार रुपए, five rupees included, two rupees application के साथ है, चार रुपए दो रुपए किसके साथ है, अलॉटमेंट के साथ। ओके भाई कोई बात नहीं है। Was payable with allotment and the balance was with first and final call. उसके बाद जो बैलेंस बच गया वो किसके साथ मंगा लिया उसने, फाइनल कॉल के साथ मंगा लिया, कोई दिक्कत नहीं है भाई, सिंपल सी बात है। तो हमारा कितना हो गया भाई, पांच रुपए इसने एप्लीकेशन के साथ मंगा लिए, चार रुपए इसने अलॉटमेंट के साथ बता लिए, पांच और चार नौ, और प्रीमियम पे कितना था चार रुपए। तो इसका मतलब कि ये शेयर कितने का था, ये शेयर था चौदह रुपए का था, कितने का था चौदह का, तो इसका मतलब कितना रुपए और इसने मंगाया होगा, पांच और चार नौ, नौ और पांच चौदह रुपए, कितना रुपए, नौ और पांच चौदह। ये तो हमारे पास आया होगा, एक्चुअल में कितना होगा, तो तीन रुपए, दो रुपए और पांच रुपए, तो ये हो गया हमारा दस। ठीक है भाई, ओके, कोई दिक्कत नहीं भाई। एप्लीकेशन हमारे पास कितने का था, बारह हजार का रिसीव हुआ है। Allotment made on pro rata basis, pro rata basis पे क्या किया है, अलॉटमेंट किया है। ठीक है भाई, <clears throat> बारह हजार की एप्लीकेशन आई थी, कितना शेयर अलॉट कर दिया, दस हजार का शेयर्स अलॉट कर दिया, कोई दिक्कत नहीं भाई। Excess money received with application was adjusted toward the allotment, मतलब जो एक्स्ट्रा पैसा आया है वो किसके साथ एडजस्ट कर दिया गया, अलॉटमेंट के साथ एडजस्ट कर दिया गया। Kapil who five hundred share were allotted, इसको केवल पांच सौ शेयर दिए थे, तो इसका मतलब कि इसने अप्लाई कितने शेयर के लिए गिवन था वो हमें पहले निकालना पड़ेगा, ये हमारे पास गिवन नहीं है। Were allotted, fails to pay allotment का पैसा नहीं दिया, his share were immediately forfeit, और उसका शेयर इमीडिएटली क्या कर लिया गया, फोरफिट कर लिया गया। तो अमाउंट ऑफ फोरफिटेड कितना होगा, इतना सिंपल सा क्वेश्चन। पहले तो हमें क्या निकालना पड़ेगा, अप्लाई निकालना पड़ेगा। अगर वैसे भी नहीं आता तो इनका रेशो आप देख लीजिए, तीन जीरो से तीन जीरो, पाँच और छह, तो इसका मतलब कि यहाँ छह इस टू फाइव का रेशियो है, तो यहाँ पे कितना आना चाहिए, छह सौ आना चाहिए। कितना आना चाहिए, छह सौ आना चाहिए। अगर वैसे भी नहीं आता तो जो चीज निकालनी है तो ये बारह सौ अपॉन बाई दस हजार, अगर वैसे भी नहीं आता है तो इंटू पाँच सौ, जब इसको क्रॉस कर मल्टीप्लाई करके करेंगे तो ये कितना आएगा, छह सौ। तो हमारा रेशियो निकल करके आ गया छह सौ शेयर्स के लिए क्या किया था उसने, अप्लाई किया था। कितने के लिए क्या अप्लाई किया था, छह सौ के लिए अप्लाई किया था और पाँच सौ के लिए उसको शेयर मिला गया। तो इसका मतलब चार सौ शेयर, कहने का मतलब कितने शेयर फोरफिट कर, मतलब कितने उसकी अमाउंट फोरफिट कर ली गई। <clears throat> तो इसका मतलब उसको छह सौ शेयर के लिए पैसा आया था, छह सौ पे उसने कितना दिया था, पांच रुपए के हिसाब से दिया था, <clears throat> जिसमें इंक्लूडिंग प्रीमियम था। यस या नो, यस या नो। <clears throat> पाँच सौ शेयर जिसमें से फेल कर दिया उसने, अलॉटमेंट का पैसा नहीं दिया। किसका पैसा नहीं दिया, अलॉटमेंट का पैसा नहीं दिया। तो इसका मतलब अलॉटमेंट का पैसा नहीं दिया तो भाई नहीं दिया, नहीं दिया तो नहीं दिया। और उसके बाद उसने तुरंत क्या कर लिया, फोरफिट कर लिया। अब तुरंत फोरफिट कर लेंगे तो भाई कर लेना, तो क्या दिक्कत है, कोई दिक्कत थोड़ी है। अब ये इसमें ये बताना है हमें कि कितना पैसा उसका फोरफिट किया गया। तो इसका मतलब कि एप्लीकेशन के साथ कितना रुपए था, तीन रुपए था, दो रुपए प्रीमियम का था। तो इसका मतलब कितना पैसा उसका फोरफिट कर लिया गया ये हमें बताना है। भाई पाँच सौ शेयर्स का तो ये कर लिया, पाँच सौ शेयर्स का तो इसका कर ही लिया, तो इसका मतलब पंद्रह सौ रुपए तो इसका एप्लीकेशन का आया था, वो का वो कर ही लिया, और उसके बाद सौ शेयर्स का उसका एक्स्ट्रा कर लिया। यस या नो। तो अब इससे आप निकाल सकते हो कितने शेयर्स का एक्स्ट्रा पैसा आया है, तो कितना आएगा, twenty five thousand, fifteen hundred, two hundred या वन थाउजेंड एट हंड्रेड। तो जब इसको कैलकुलेट करोगे तो आपका आंसर कितना आएगा, two thousand will be the right answer. कितना आएगा, two thousand will be the right answer. कितना आ जाएगा, दो हजार रुपए फोरफिट कर लिए गए हैं। कितने फोरफिट कर लिए गए हैं, दो हजार रुपए क्या कर लिए गए, फोरफिट कर लिए गए, उसके पैसे जब्त कर लिए। भाई ने नहीं दिया तो नहीं दिया, दे दिया तो दे दिया। तो इसका मतलब कितने पैसे जब्त कर लिए गए उसके, दो हजार रुपए जब्त कर लिए गए हैं। अब कमेंट में ये मत लिख देना सर पूरा क्वेश्चन सोल्व आउट करो, कैलकुलेशन थोड़ी बहुत आपको भी करनी है।
अब उसके बाद बोला है in case of total sales return book, total sales return book में not posted in ledger, ledger में नहीं लिखा, which of the following account will be credited to rectify the error of amount which was pushed in suspense account. तो कौन सा अकाउंट हमने खोलना पड़ेगा? सेल्स रिटर्न बुक क्या चीज पोस्ट ही नहीं की लेजर में, तो कौन सा अकाउंट खोलना पड़ेगा? सबसे सिंपल लिखा ही नहीं तो एक साइडेड एरर होगी, तो कौन सा अकाउंट खोलना पड़ेगा? सस्पेंस अकाउंट हमें खोलना पड़ेगा। Which of the following method calculating depreciation among the based on the faculty assumption that the same accounting of equality of an assets is different accounting year? कौन सा होगा? Straight line, return down, annuity, sinking fund method. तो कौन सा होता है इसमें? स्ट्रेट लाइन मेथड में डेप्रिसिएशन हर रेट से लीनियर चलती है। नेक्स्ट हमारा आता है which of the following method of costing is used to chemical product. Chemical product के लिए आपको याद रख लेना कौन सा प्रोसेस कॉस्टिंग, केमिकल प्रोसेस करके किया जाता है, तो इसका मतलब किसमें क्या होगा? प्रोसेस कॉस्टिंग मेथड यूज किया जाएगा। अब आता है हमारा नाइनटीन क्वेश्चन। नाइनटीन क्वेश्चन में क्या बोला है? एक्स वाई जेड पार्टनर है, भाई है तो है, बांट देंगे, क्या दिक्कत है? एक्स वाई जेड क्या है? पार्टनर है, कोई दिक्कत? कोई दिक्कत नहीं। एक्स वाई जेड पार्टनर है, उनका रेशियो है पांच तीन दो का, पांच तीन दो का है, कोई दिक्कत नहीं भाई। The firm close its accounting कब बंद कर देती? इकतीस मार्च को। चौबीस अगस्त को वो मर गया। कौन मर गया? वाई चल बसा भाई, उसका देहांत हो गया भाई, मर गया तो मर गया, मार देंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। His share in the profit of the firm was calculated on the last year profit. जो लास्ट ईयर प्रॉफिट हुआ था यही हमने मानना है कि वो इस साल भी प्रॉफिट हुआ है। The profit of the firm year ended thirty first March कितना हुआ था? दो लाख चालीस हजार। भाई सबसे सिंपल बात है, दो लाख चालीस हजार का तो यह मानना है कि प्रॉफिट जो पिछले साल हुआ था वही प्रॉफिट इस साल हुआ है भाई, कोई दिक्कत नहीं। क्लियर है बात। वाई चल बसा, वाई का शेयर का हिस्सा कितना था? थ्री बाई टेन। कितना था? थ्री बाई टेन। और ये पूरे साल भर रहा है, कब का है? पूरे साल भर का है, तो इसका मतलब वाई कब तक जिंदा रहा है ये हमें पता करना है। वाई कब तक जिंदा रहा है? अकाउंटिंग ईयर कब से स्टार्ट होता है? थर्टी फर्स्ट अप्रैल से थर्टी फर्स्ट मार्च तक स्टार्ट रहता है। तो इसका मतलब कि अप्रैल में वो जिंदा था, मई में वो जिंदा था, जून में वो जिंदा था, जुलाई में वो जिंदा था, अगस्त में टपक गया। तो इसका मतलब कि हमें ये ट्वेंटी फोर्थ अगस्त को टपका है, तो ट्वेंटी फोर्थ अगस्त को अगर वो चल बसा है तो हमें किस में निकालना पड़ेगा? डेज में निकालना पड़ेगा। किस में निकालना पड़ेगा? डेज में निकालना पड़ेगा उसका हिस्सा। किस में निकालना पड़ेगा? डेज में। अब आपको डेज कैलकुलेट करने पड़ेंगे इसमें।
तो हमारा कितना आ जाएगा इसका, तो ये हमारा था 2,40,000, ये हमारा पिछले साल का जो प्रॉफिट लेना है वो है। और इसके बाद हमारा है <clears throat> उसका हिस्सा कितना था, थ्री बाई टेन इंटू कितने दिन के लिए था, डेज में आप कैलकुलेट करना पड़ेगा, तो ये हमारा होगा 146 डेज डिवाइडेड बाई 365, तो हमारा आंसर निकल कर आएगा two thou-, twenty eight thousand eight hundred. तो ये कैसे आया, देखो अप्रैल, मई, जून, जुलाई, तो ये इस मंथ के कितना होता है 30, 31, 30, 31, 24, तो ये डेज कैलकुलेट करेंगे तो ये हमारे कितना आएगा 1,46,000 will be the answer. Clear है। अब बात आता है कि हमारा ट्वेंटी क्वेश्चन क्या बोल रहा है, देखिए ट्वेंटी क्वेश्चन क्या बोल रहा है, पी क्यू आर पार्टनर है, पी क्यू आर क्या है, पार्टनर है, ठीक है भाई पार्टनर है तो पार्टनर मान लेंगे, उसका क्या है पार्टनर है। On thirty first March their balance sheet shows creditor show करते हैं कितने का, 2,33,000 के, डेटर है 4 लाख के। On which of the firm dissolve, dissolve हो गई, क्रेडिटर ने पूरा ले लिया, तो इसका मतलब कि कोई कुछ लेने का देने की दिक्कत नहीं है भाई, पूरा का पूरा सेटलमेंट कर दिया तो कोई एंट्री पास नहीं करी जाएगी। तो four, four is the right answer. Clear है बात। नेक्स्ट हमारा है जे एम लिमिटेड ने फोरफिट की है, क्या कर दिया भाई, फोरफिट कर दिया, कर दिया तो कर दिया। ऑफ 10 रुपए के शेयर थे इशू किए थे इसको 5 रुपए प्रीमियम पे, भाई 5 रुपए पे प्रीमियम पे इशू किए थे तो कोई दिक्कत नहीं भाई, 5 रुपए पे इशू किए थे तो प्रीमियम पे, तो हमने क्या, क्या कर दिया उसको फोरफिट कर दिया, ठीक है भाई। For the non payment of final call, final call का उसने पैसा नहीं दिया, नहीं दिया तो नहीं दिया भाई। दे शेयर वर री इशू, री इशू कर दिए कितने पे, 4,900 रुपए पे, कितने पे री इशू कर दिए, 4,900 पे फुल्ली पेड अप मानते हुए। The amount of transfer to capital reserve on the on profit पे कितना आएगा, 3,200, 900, 1,200, 5,200, तो कितना आएगा, सबसे सिंपल क्वेश्चन है। तो इसका मतलब कि आप ये मान करके चलो कि उसने पूरा का पूरा पैसा मंगाया, जिसमें से उसने कितने का पैसा नहीं दिया, 2 रुपए के हिसाब से पैसा नहीं दिया उसने, कितने का पैसा नहीं दिया उसने, 2 रुपए का हिसाब से उसने पैसा नहीं दिया, तो इसका मतलब कि कितना पैसा उसने दे दिया, 8 रुपए तो उसने दे दिए ना, और 400 शेयर का पैसा उसने दे चुका है, तो इसका मतलब कि कितना पैसा उसका जब्त कर लिया जाएगा, उसका पैसा जब्त कर लिया जाएगा 3200 रुपए। क्लियर है बात। और सिंपल से इसको देखोगे तो रीइशू कर रहा है 4,900 रुपए में फुल्ली पेड अप मानते हुए, तो 10 रुपए का शेयर है तो 10 रुपए के हिसाब से कितने आने चाहिए हमारे पास पैसे, 4,000 रुपए, लेकिन वो इशू कितने में कर रहा है, 4,900 रुपए में, तो इसका मतलब कि कोई फोरफिटेड वाला पैसा यूज ही नहीं किया, क्योंकि शेयर को अलॉट किस पे किया है, प्रीमियम पे, तो पूरा का पूरा पैसा किस में रिजर्व ट्रांसफर में कर दिया जाएगा, कैपिटल रिजर्व में। तो A is the right answer, 32,000 will be the right answer, 3200 रुपए will be the right answer. Clear है बात। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए हम, नेक्स्ट क्वेश्चन देखना 22 क्या बोल रहे हैं, दीप लिमिटेड इशू चार हजार रुपए के डिबेंचर थे, 8% डिबेंचर पे 6% डिस्काउंट था, रेडीमेबल 10% प्रीमियम पे थे। भाई एक तो 6 रुपए पे डिस्काउंट पे इशू किया वो लॉस, और 10 रुपए के हिसाब से 10% पे प्रीमियम पे इशू करेगा वो एक लॉस, तो टोटल कितने का लॉस हो गया, 16% का लॉस हो गया। 16% का लॉस हम सिक्योरिटी प्रीमियम से भी कवर करेंगे तो कितना हमारे पास उसका बैलेंस है, केवल 1400। तो इतने का जब लॉस हुआ है कितने का, 4 करोड़ पे 16% का जब हम निकालेंगे तो वो हमारा लॉस आएगा, और उसमें से हम माइनस कर देंगे कितना, 1,40,000, तो हमारा कितना बैलेंस शो करेगा discount on issue, discount and loss on issue of debenture, तो कितना आएगा, 64 लाख, 62 लाख 60 हजार, 65 लाख 40 हजार या 38 लाख 60 हजार। तो आंसर will be the, इसका जब आप कैलकुलेट करके देखोगे तो इसका आंसर कितना आएगा, 62 लाख 60 हजार will be the right answer. Clear है। नेक्स्ट हमारा which of the finance statement are prepared for non profit organisation, कौन कौन सी स्टेटमेंट बनाती है, तो सिंपल सी बात है, इनकम एक्सपेंडिचर बनाती है, बनाती है भाई, income and expenditure balance sheet बनाती है भाई, receipt and payment account, income and expenditure account, balance sheet ये बनाती है, ट्रायल बैलेंस बनाती नहीं है, तो सारा का सारा किसमें आ गया, थर्ड में, तो answer will be the third is the right answer. उसके बाद ट्वेंटी फोर्थ क्वेश्चन क्या बोल रहा है, accounting standard are not applicable, जो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड है वो अप्लीकेबल या फॉलोइंग नहीं है, किसमें, किसमें नहीं होता, चैरिटेबल इंस्टीट्यूट्स में फॉलो नहीं किया जाता, कोऑपरेटिव सोसाइटी में फॉलो किया जाता है, ट्रस्ट में फॉलो किया जाता है, सोल प्रोप्राइटरशिप में फॉलो किया जाता है, किसमें, चैरिटेबल जो ऑर्गेनाइजेशन जो नॉन बिजनेस एक्टिविटी है, तो जब वो बिजनेस एक्टिविटी ही नहीं कर रही तो क्यों फॉलो करेंगे। अब बात आता है which of the following is not a revenue reserve, revenue reserve नहीं है, workman compensation fund, debenture redemption reserve, investment fluctuation reserve और सिक्योरिटी प्रीमियम रिजर्व। जो हमारा सिक्योरिटी प्रीमियम रिजर्व है वो रेवेन्यू रिजर्व नहीं है, क्योंकि वो एक क्या है, कैपिटल रिजर्व है। नेक्स्ट है कि एक बिल लिखते हैं 5 मार्च को, कब लिखता है, 5 मार्च को, 5 मार्च को पेबल ऑन एक मंथ के लिए, तो एक मंथ के लिए क्या हो गया, 5 अप्रैल हो गया, 5 अप्रैल में 3 दिन और ऐड कर देंगे तो 3 डेज ऐड कर देंगे तो कितना आ जाएगा, 8 अप्रैल, तो आंसर कितना आएगा, 8 April will be the right answer. देखिए कोई भी क्वेश्चन ना, अगर इससे भी आप थोड़ा बहुत एनालिसिस लगाओगे तो अब तक जितने हमने क्वेश्चन किए, देखो फर्स्ट क्वेश्चन हमारा ट्वेल्थ क्लास का है, सेकंड क्वेश्चन ट्वेल्थ क्लास का है, थर्ड क्वेश्चन ट्वेल्थ क्लास का है, फोर्थ क्वेश्चन ट्वेल्थ क्लास का है, फिफ्थ क्वेश्चन ट्वेल्थ क्लास का है, सिक्स्थ क्वेश्चन ट्वेल्थ क्लास का है, सेवंथ क्वेश्चन ट्वेल्थ क्लास का है, एट्थ क्वेश्चन ट्वेल्थ क्लास का है, नाइन्थ क्वेश्चन इलेवेंथ क्लास का है, टेंथ क्वेश्चन ट्वेल्थ क्लास का है, इलेवेंथ क्वेश्चन ट्वेल्थ क्लास का है, ये हमारा इलेवेंथ क्लास का है, ये हमारा इलेवेंथ क्लास का है, ये हमारा ट्वेल्थ क्लास का है, ये हमारा ट्वेल्थ का है, ये हमारा इलेवेंथ का है, ये हमारा इलेवेंथ का है, ये हमारा बाहर का दिया हुआ है मतलब कि ग्रेजुएशन लेवल का है, ये हमारा ट्वेल्थ क्लास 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 का है, और ये हमारा इलेवेंथ क्लास का है, ये हमारा इलेवेंथ क्लास का है भी मान सकते हो, ट्वेल्थ क्लास का मान सकते हो, ये इलेवेंथ क्लास का है। अब देखो तो सारे तो इलेवेंथ ट्वेल्थ का आ रखे, कोई बाहर से थोड़ी आया हुआ है पेपर। तो अब देखिएगा ट्वेंटी सेवेंथ में क्या बोला है, the gross profit of the firm कितना है, एक लाख चौदह हजार है। During the year received commission, commission मिली है कितने की, दस हजार की, सैलरी पे की है पचास हजार की, रेंट कितने का है ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड का, इंटरेस्ट ऑन लोन है इतने का, बैड डेट्स है नाइन थाउजेंड का। तो ऑपरेटिंग प्रॉफिट हमें निकालना है, तो ऑपरेटिंग प्रॉफिट हमें निकालना है, तो भाई ऑपरेटिंग प्रॉफिट हम निकाल देंगे, सिंपल सी बात है। कैसे करेंगे, तो हमारे पास जो गिवन है जीपी, कितना गिवन है जीपी, जीपी में से हम रिसीव्ड कमीशन, तो इसका मतलब ये हमारा क्या है इनकम है, इनकम को हम माइनस कर देंगे टेन थाउजेंड, कितना माइनस कर देंगे टेन थाउजेंड। उसके बाद हमारा पेड सैलरी एक्सपेंस था उसको दोबारा से ऐड कर देंगे, तो ये हमारा हो गया फिफ्टी थाउजेंड ऐड कर देंगे। रेंट पे किया है तो इसको भी हम क्या कर देंगे twenty six thousand. Interest on loan, loan दिया है, इंटरेस्ट ऑन लोन पे कितना, और बैड डेट्स हमारा कितना हो गया नाइन थाउजेंड, कितना हो गया नाइन थाउजेंड। तो नाइन थाउजेंड को हमारा क्या हो गया ये लॉस हो गया। तो इसको हमें कैलकुलेट करके हमारा आंसर कितना आएगा thirty nine thousand, forty thousand, forty nine thousand, thirty eight thousand. तो answer will be the right, thirty nine thousand will be the right answer. कितना आएगा thirty nine is the right answer, thirty nine thousand. तो इसका मैं बता देता हूँ, देखो कैसे निकलेगा इसका, फिर पूछोगे कमेंट में सर बताया नहीं आपने, सोल्व करके दिखा दो। तो मैं सोल्व करके दिखा देता हूँ। ये हमें निकालना है, जितने भी हमारा जीपी दिया है, जितना भी हमारे एक्सपेंसेस है उनको लेस कर देना, इनकम है उनको क्या कर देना ऐड कर देना, डायरेक्टली हमारे इससे निकल करके आ जाएगा। क्या चीज़ होगा देखना इसमें, one lakh, one lakh, one lakh fourteen thousand plus received commission है कितना टेन थाउजेंड, माइनस सैलरी पे किया है fifty thousand, minus twenty six thousand, interest on loan होगा नहीं, क्यों नहीं होगा वो आप बताओगे, और माइनस नाइन थाउजेंड। जब इसको हम करोगे तो इसका आंसर आएगा हमारा thirty nine thousand, A will be the right answer. Next हमारा गिवन है which of the following does not result into reconstitution of a partnership firm. इसमें से कौन सा है जो रिजल्ट नहीं करता into reconstitution of a firm, firm का reconstitution, dissolution of partnership, dissolution of partnership firm, change in profit sharing ratio, Change in profit sharing ratio amongst the existing partner, death of a partner. तो कौन सा इसमें से रिजल्ट नहीं करेगा किसमें? Reconstitution of a partnership firm. Partnership में नहीं बोला है, पार्टनरशिप ऑफ फर्म बोला है, तो फर्म में कौन सा नहीं करेगा रिकॉन्स्टिट्यूशन? भाई डेथ होगा तो रिकॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पार्टनरशिप करेगा, यस भाई। Change in profit sharing ratio करेगा, डिसोल्यूशन ऑफ पार्टनरशिप करेगा, डिसोल्यूशन ऑफ पार्टनरशिप फर्म नहीं करेगा। तो ट्वेंटी एट्थ का answer will be the two will be the right answer. Clear है बात? नेक्स्ट है if minimum subscription amount is not received, अगर मिनिमम सब्सक्रिप्शन अमाउंट नहीं मिली है, होल अमाउंट कलेक्टेड, पूरी की पूरी अमाउंट जो मिली है वो वापस कर दी जाएगी in how many days of end of subscription, कितने दिन के अंदर वो वापस कर दी जाएगी? तो आंसर विल बी द एक महीने के अंदर अंदर वो वापस कर दी जाएगी। Thirtieth answer will be the second will be the right answer. Excess of income over expenditure in case of non profit organisation NPO जब हम पढ़ते थे तो उसमें पता चलता था जब हमारे इनकम ज्यादा था तो एक्सपेंडिचर कम था, तो उस टाइम हम उसको प्रॉफिट नहीं बोलते थे, उसको हम क्या बोलते थे? सरप्लस और डेफिसिट। जब हमारी इनकम ज्यादा है एक्सपेंडिचर से तो उसको बोला जाता था सरप्लस, और जब हमारी एक्सपेंडिचर ज्यादा थी इनकम से तो उसको बोला जाता था डेफिसिट। तो इसका आंसर होगा फोर्थ will will be the right option. Next देखिएगा, ये आपका पार्टनरशिप का फिर दोबारा क्वेश्चन आ गया, तो इसका मतलब पार्टनरशिप्स के क्वेश्चंस ज्यादा पूछे जा रहे हैं, ये चीज आपको देखनी है। ए बी पार्टनर्स है, प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो तीन दो का है भाई, है तो है भाई। C was admitted, new partner के लिए एडमिट हुए। It was decided to bring necessary capital to give him one fifth share के लिए आ रहा profit taken into consideration A B, A B का consideration. After making the all the necessary adjustment, capital of A show का बैलेंस शो करता है ए अठारह लाख और बी का कर रहा है अट्ठाईस lakh. The amount of capital brought by the C, C कितनी कैपिटल लेकर के आएगा, सी कितनी कैपिटल लेकर के आएगा। तो इसका मतलब कि हम कह सकते हैं अठारह lakh plus twenty eight lakh will be the forty six lakh हमारी किस कितनों की कैपिटल है, ये हमारी है फाइव बाई फोर, क्योंकि वन बाई फिफ्थ के लिए तो वो आ रहा है, तो इसका मतलब कितने का बचा, फोर बाई फाइव हिस्सा बचा जो कि हमारा किसका, ए और बी का। और पूरे फर्म की निकालने के लिए हम क्या कर देंगे, रेसिप्रोकल। इससे हमारी पूरे फर्म की कैपिटल निकल के आ जाएगी और उसका हिस्से कितने के लिए आ रहा है, वन बाई फाइव के लिए, तो कितना आएगा nine lakh twenty thousand, nine lakh fifty thousand, ten lakh fifty thousand, ten lakh twenty thousand. तो राइट आंसर कितना होगा इसका, ten lakh fifty thousand will be the right answer, second will be the right option. Next हमारे क्वेश्चन देखिए क्या बोल रहे हैं, X Y Z partner profit sharing ratio equal equally बांटता है भाई, बांटता है तो बांट देंगे, कोई दिक्कत नहीं। जेड रिटायर हो रहा है, the amount payable to Z was, कितना पैसा देना उसको, 40 lakh which was payable in 4 half yearly instalment, मतलब 4 हाफ ईयरली देना, तो इसका मतलब 4 साल में कितनी बार देंगे उसका पैसा, 8 बार देंगे। कितनी बार देंगे उसका हम पैसा, 8 बार देंगे। कितनी बार देंगे, 8 टाइम्स हमें देना है उसका पैसा। क्लियर है बात। विद द इंटरेस्ट, इंटरेस्ट उसको देना है कितना, अठारह हजार, अठारह percent per annum. The first instalment was to be started, जब स्टार्ट किया जाएगा कब, 31/12/2022 से। The amount of second instalment कितना पे किया जाएगा वो हमें बताना है, सेकंड इंस्टॉलमेंट कितना जाएगा। तो इसका मतलब कि कहने का मतलब हम सीधा सीधा निकाल सकते हैं इसका 40 लैक्स, कितना पैसा देना है हमने, 40 लैक्स देना है, और इंस्टॉलमेंट के साथ कितना पैसा देना है, 18% पर एनम की रेट से हमें क्या देना है, इंटरेस्ट देना है। क्या देना है, इंटरेस्ट देना है। इसको देखिए, इस क्वेश्चन को हम ऐसे बना करके चले, इस क्वेश्चन को हम अकॉर्डिंग टू उसके हिसाब से करते हैं, रूल के हिसाब से करके चलते हैं। तो हम हमारा बोला है कि 40 लाख रुपए हमने देने हैं। कितना रुपए देना है, 40 लाख रुपए तो उसको देने हैं, और हाफ ईयरली इंस्टॉलमेंट में देने हैं, 4 साल में देने हैं। कितने साल में देने हैं, 4 साल में देने हैं और हाफ ईयरली देने हैं। तो इसका मतलब टोटल हम कितनी बार उसको पैसा पे करेंगे, तो ये हमें बताना है। तो बता सकते हो नहीं बता सकते, जल्दी कैलकुलेट करो कैसे करोगे। जब भाई हम उसके कैपिटल का बैलेंस हमारे पास कितना गिवन है, 40 लाख हमारे पास गिवन है, और 18% की रेट से हमें क्या देना है, उसका पैसा देना है।
क्लियर है? तो हम मान लेते हैं कि देखो अब बाई किसका मान लेते हैं टू, ये हम इसका एक का जेड का लोन अकाउंट बना लेते हैं। बाई जेड कौन रिटायर हो रहा है इसमें, जेड रिटायर हो रहा है, बाई जेड कैपिटल कितना आ गया 40 लाख, कितना आ गया 40 लाख। जेड रिटायर हो रहा है कब, 31 मार्च को, तो इसका मतलब कि हमें 6-6 महीने में देना है, तो अप्रैल मई जून जुलाई अगस्त सितंबर, सितंबर में हम दे देंगे, अक्टूबर नवंबर दिसंबर जनवरी फरवरी मार्च, तो एक बार तो हम सितंबर में दे देंगे और एक बार हम देंगे कब, मार्च में। तो इसका मतलब कि इस पे इंटरेस्ट कितना जाएगा बाई, इंटरेस्ट कितना जाएगा इस पे, 6 महीने का देना है हमने, तो 18 चौक, तो 18 चौके कितना हो गया, पूरे साल भर का इंटरेस्ट हमें कैलकुलेट करना पड़ेगा। तो पूरे साल भर का तो हमारा आया 40 लाख के हिसाब से जब हम करेंगे तो 40 लाख के हिसाब से 18% की रेट से तो 72,000 रुपए तो हमारे पूरे साल भर का आया है। और 6 महीने का हमारा डेप्रिसिएशन कितना होगा, तो डिवाइडेड बाई 2 कर देंगे तो कितना आ गया डेप्रिसिएशन, डेप्रिसिएशन बोला सॉरी लोन कितना 36,000, और 2 बैंक में हम पैसा देंगे टू बैंक। भाई सिंपल सी बात है, इंटरेस्ट का तो इतना पैसा दिया जाएगा और 40 लाख का हमें हर साल, साल में 2 बार देना है, तो इसका मतलब कि हम इसको डिवाइड कर सकते हैं कि 4 बार पे कर रहा है तो साल में हम कहने का मतलब पूरे टाइम में कितनी बार पे करेंगे, 8 बार पे करेंगे, यस या नो। तो इसका मतलब बैंक अकाउंट में कितना पैसा चला गया, 5 लाख और प्लस 36,000, इसका 5,36,000 रुपए। तो टू बैलेंस कितना बचा हमारे पास, टू बैलेंस हमारे पास बचा, टू बैलेंस 4,36,000 में से 5,36,000 हटा देंगे, मतलब 40 लाख में से, 40 लाख में से, सॉरी 40 लाख में से हम कितना माइनस कर देंगे, 5,36,000, तो हमारा बचा thirty four thousand sixty, thirty four lakh sixty four thousand. ये बैलेंस यहाँ पे आ गया thirty four, four thousand, so thirty six thousand, thirty four thousand, thirty four lakh sixty four thousand, चौंतीस लाख चौसठ हजार रुपए ये हमारे पास आ गया। अब इसका इंटरेस्ट हमें कैलकुलेट करना है। इसका जब इंटरेस्ट हम कैलकुलेट करेंगे तो हर साल पैसा कितना जा रहा है, पैसा तो हमारे पास कितना जाएगा इसका 5 लाख रुपए तो जा ही रहा है, कितना जा रहा है?
उसने क्या पूछा है, इंटरेस्ट, कहा गया क्वेश्चन, उसने क्या पूछा है, payment of first instalment was made on, payment पहली इंस्टॉलमेंट पे कब करी है, 31/12 को पे करी है। कब पे करी है उसने, 31/12 को। जेड रिटायर हो रहा है इस दिन, द अमाउंट पेबल, तो हमने तो क्वेश्चन गलत कर दिया क्योंकि ये तो हमने देखा ही नहीं पेमेंट कब कर रहा है उसने, 31/12 को। तो ये तो हो गया क्वेश्चन गलत, इसको दोबारा से करना पड़ेगा, डेट हमने देखी नहीं, तो इसको जब हम डेट करेंगे तो सॉल्यूशन ऐसे ही होगा, आप लोग कैलकुलेट करके देखना, नहीं आता है तो मैं कमेंट बॉक्स में विद द डिटेल आपको सॉल्यूशन भेज दूँगा। तो इसका आंसर कितना आएगा, कितना आएगा इसका answer, twelve lakh seventy thousand will be the right answer. इसको आप कैलकुलेट करके देखना एक बार। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा चलता है, देखना इसको कैलकुलेट करके देखना, हमने कैलकुलेशन वैसे कर दी थी तो वैसे करके एक बार देखना इसको एक्यूरेट के हिसाब से, तो आंसर आ जाएगा। अगर नहीं आता तो कमेंट बॉक्स में आप मैसेज करना, आपको आंसर कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा with the detail of solution. Next इसके बाद हमारे क्वेश्चन आता है 33 में क्या बोला है, 33 क्वेश्चन बोल रहा है good health club purchase 8% investment purchase किया है, द रिसिप्ट्स, ये आपके सिलेबस में नहीं है तो करने की कोई जरूरत नहीं है क्योंकि एनपीए आपके सिलेबस से हटा दिया है। इसके बाद बोला है क्या चीज, फैक्ट्री प्रोड्यूस 500 एलईडी बल्ब है, वेरिएबल कॉस्ट कितनी आती है 50, then the find the expenses of rupees 10,000 per annum if the increased by unit 1 then marginal cost कितनी आएगी। इसका सिंपल सा क्वेश्चन था, जितनी है एज इट इज उतनी ही रह जाएगी, जितनी थी उतनी ही हमारी क्या रह जाएगी, रह जाएगी। तो पहले कितनी थी, 50 थी, तो एक से हमारा कोई फर्क नहीं पड़ेगा, कितना आ जाएगा 50,000। नेक्स्ट हमारा है which of the following account is credited to closing goods send on consignment. तो कहाँ पे क्रेडिट करेंगे, ट्रेडिंग अकाउंट में, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में, profit and loss adjustment account में, तो कहाँ करेंगे, क्लोजिंग कंसाइनमेंट अकाउंट नहीं, किसमें करेंगे, ट्रेडिंग अकाउंट में हम क्या करेंगे, क्रेडिट करेंगे। नेक्स्ट हमारा आता है which of the following is not voluntary liquidation of company. Voluntary liquidation नहीं है कंपनी का, ये हमें बताना है। The expiry of prefix duration of company, the occurrence of event whereby the company is dissolved, membership falls below the statutory minimum requirement. तो इसका मतलब कि मेंबरशिप क्या हो गए, कम हो गए, तो इसका मतलब वॉलेंट्री लिक्विडेशन नहीं है किसका, कंपनी का। In addition incentive granted by the consignor to the consignee to induce the consignee in pushing new line of trade. तो इसको क्या बोलेंगे, commission, del cadre commission, overriding commission या डिस्काउंट। तो इसको हम क्या बोलेंगे, overriding commission. 3 is the right answer.
नेक्स्ट है when separate books are maintain for joint venture account, वह सेपरेट बुक्स मेंटेन कर रहे हैं transaction, then which of the following account is open in the individual books of each co venturer. तो कौन सा अकाउंट खोला जाता है? Joint bank account, joint venture account, personal account of each conventure या ज्वाइंट वेंचर इन्वेस्टमेंट अकाउंट। तो कौन सा अकाउंट खोला जाता है? तो ज्वाइंट वेंचर इन्वेस्टमेंट अकाउंट खोला जाता है। तो fourth is the right answer. Next हमारा आता है, एक मैनेजर है वो मैं वर्ड की जगह यूज करता है हम। एक बोलता है कि मैं हूं, मैं हूं, और एक बोलता है हम हैं, हम हैं, हम हैं। तो मतलब आई की जगह वो we word का यूज कर रहा है। In all his conversation with workers foster a team spirit लेकर के आता है। तो ये कौन सा प्रिंसिपल ऑफ मैनेजमेंट का फ्यूल का बताता है? तो ये बताता है स्प्रिट डी क्रॉप्स, मतलब कि टीम भावना को वो जता रहा है। तो क्या आंसर होगा? Esprit de corps. अगला बोला है एक important principle of management that control based on the beliefs of attempt states control everything results in controlling nothing, hence only the significant deviation go beyond the permissible limit should be brought in the notice of management. ये principle, this principle is called, इस प्रिंसिपल को क्या बोलते हैं? मैनेजमेंट बाय एक्सेप्शन। क्या बोलते हैं? Management by exception. एक होता है क्रिटिकल पॉइंट कंट्रोल, ये क्या होता है? क्रिटिकल पाथ कंट्रोल क्या होता है? मैनेजमेंट बाय ऑब्जेक्टिव्स क्या होता है? इन तीनों को आप कमेंट बॉक्स में बताओगे। मैनेजमेंट बाय ऑब्जेक्टिव क्या होता है, सीपीसी क्या होता है, और सीपीसी कंट्रोल पाथ कंट्रोल क्या होता है, critical path control, critical point control और मैनेजमेंट ऑब्जेक्शन क्या होता है। 41 क्वेश्चन देखना, Which of the following test used to selection employee measures the individual potential learning new skill? New skills वो सीख सकता है, indicates the personal capacity. नई स्किल सीख सकता है तो वो किसमें आता है? एप्टीट्यूड टेस्ट में। किसमें आता है? एप्टीट्यूड टेस्ट में। नेक्स्ट हमारा आता है this is the level of arrangement consist a team manager from the different function level. There is a basic integrated diverse element and coordinate the activity different department. Coordinate करता है डिफरेंट डिपार्टमेंट की। They analysis the business environment and implication to the survival of the firm. This level of management का इसको क्या बोला जाता है? तो इसको हम क्या बोलते हैं? ये सब काम किसका है? टॉप लेवल मैनेजमेंट का है। नेक्स्ट है हमारा, even after opening up our economy in 1991, foreign company found it's extremely difficult to cut through their bureaucratic red tape to get permit of doing business in India. As the result of this company was discouraged from investing in our country, this statement indicates which of the following dimensions. ये कौन सा डायमेंशंस को रिप्रेजेंट कर रहा है? तो ये क्या कर रहा है? पॉलिटिकल इन्वायरमेंट को रिप्रेजेंट कर रहा है। अंडर फंक्शनल फोरमैनशिप, हमें पता है कि फंक्शनल फोरमैनशिप में दो डिपार्टमेंट होते हैं, कौन से? एक प्लानिंग इंचार्ज होता है और एक दूसरा कौन सा होता है जिसमें एक होता है instruction, route card clerk, route clerk, time cost clerk, inspector. तो इसमें से ये सब तो हमारे है किसके, प्लानिंग इंचार्ज के, और ये हमारा है किसका, प्रोडक्शन इंचार्ज का है इंस्पेक्टर। तो इसका मतलब कि इसमें से अलग पूछा था तो राइट आंसर क्या होगा, inspector. Which of the following statement is not correct regarding the assumption of need of hierarchy through given by the Maslow? तो इसमें से कौन सी गलत इज नॉट करेक्ट, गलत नहीं है कौन सी? People behaviour is based on their needs, people needs are in hierarchy order, भाई सही बात है। ये satisfy needs motivate a person, जो जिसकी नीड सेटिस्फाई होगी वो मोटिवेट होगा, वो आदमी नहीं होगा, तो C is the right answer. देखो अगला देखना क्या बोला है, Congratulations to the employee for good performance and awarding him a given valuable suggestion. Which type of non-financial incentives? तो स्टेटस है ये, एम्प्लॉय क्लाइमेट है, एम्प्लॉय रिकॉग्नाइजेशन प्रोग्राम है, कैरियर एडवांसमेंट अपॉर्चुनिटी। तो ये क्या है, एम्प्लॉय रिकॉग्नाइजेशन प्रोग्राम है। नेक्स्ट है, each should know who he has take order, to whom he is accountable. This helps create hierarchy structure, also helps in coordination among the various departments from the following process of organization. Identify the steps, indicate about steps. तो आइडेंटिफिकेशन ऑफ डिवीजन ऑफ वर्क नहीं बात, डिपार्टमेंटलाइजेशन है नहीं बात, असाइनिंग ड्यूटी है नहीं, एस्टैब्लिशिंग रिपोर्टिंग रिलेशनशिप है, तो fourth is the right answer. Next हमारा है the specific statement that informs what is to be done and do not allow flexibility. क्या करना है और फ्लेक्सिबिलिटी नहीं देता है, तो सिंपल सा बात है कि हमें बता दिया है कि क्या चीज करना है और क्या चीज नहीं करना, फ्लेक्सिबिलिटी नहीं देगा। रूल एक सभी को फॉलो करना क्या है, कंपलसरी है, तो B is the right answer. Second का क्या होगा, two is the right answer. Next उसके बाद बोला it is a common thread that runs all activities such as purchase, production, sales, finance, community working of the organization. It implicit inherent all the functions of organization from identify the concept started the given management. तो ये कौन सा मैनेजमेंट है ये आपको बताना है। मैनेजमेंट, एडमिनिस्ट्रेशन है, डायरेक्शन है, ये क्या है, कोऑर्डिनेशन है। क्या चीज है, कोऑर्डिनेशन। विच ऑफ नॉट लिमिटेशन नहीं है, लिमिटेशन नहीं है किसका, प्लानिंग फंक्शन और मैनेजमेंट। प्लानिंग फ्यूचरिस्टिक है, ये है भाई। प्लानिंग रिजिडिटी है, अच्छा भाई। रिड्यूस क्रिएटिविटी है, ये बात भी है। नोट, तो ये सब हमारी लिमिटेशन है, प्लानिंग फ्यूचरिस्टिक्स है, ये हमारी मेरिट्स है, तो A is the right answer. Next है making investment in new machine, making investment in new machine to replace exist one.
तो उसको क्या बोलेंगे हम? अगर हम नई मशीन खरीद रहे हैं तो एक तरीके का वो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट है। लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट का मतलब होगा क्या चीज हम खरीद रहे हैं, क्या चीज, फिक्स एसेट्स। क्या खरीद रहे हैं? Fix assets. Long term investment को हमने क्या बोला था, क्या बोलते थे? कैपिटल बजटिंग डिसीजन। और शॉर्ट टर्म इन्वेस्टमेंट को हम बोलते थे वर्किंग कैपिटल डिसीजन। तो आंसर क्या आएगा हमारा? 1 is the right answer, capital budgeting decision. Next हमारा है this activity steps the achieve two objective, ensure availability of fund, ensure the firm does not raise resource unnecessary, identify वो कौन सा कैपिटल बजटिंग डिसीजन है या फाइनेंसिंग डिसीजन है, वर्किंग कैपिटल बजटिंग है या फाइनेंशियल प्लानिंग है। तो वो क्या है हमारा फाइनेंसिंग प्लानिंग की ये देखना कि फंड अवेलेबल है या नहीं है, तो नहीं है तो कहाँ से हमें लेना है और अननेसेसरी तो नहीं है, ये सब काम किसका है, फाइनेंशियल प्लानिंग का है। नेक्स्ट हमारा जीरो कूपन बॉन्ड से याद रख लेना, जीरो कूपन बॉन्ड कौन इशू करता है? आरबीआई इशू करता है, मल्टीपल ऑफ 25,000। तो कौन इशू करता है? ट्रेजरी बिल। कौन? आरबीआई इशू करता है सेंट्रल गवर्नमेंट के बिहाफ पे। तो आंसर क्या होगा इसका? ट्रेजरी बिल। कुछ अगला कोई सोचने की जरूरत ही नहीं है। नेक्स्ट हमारा आता है 54 question, in privilege given the existing shareholder to subscribe the new shares according to terms and conditions. These shareholders are offered buying the new share in proportion of number of shares they are already processed. तो राइट इशू है, ऑफर फॉर सेल है, सेल तो भेजा ही नहीं, प्राइवेट प्लेसमेंट भी नहीं है, ऑफर थ्रू प्रोस्पेक्टस भी नहीं है, क्या है? राइट इशू है। स्टॉक एक्सचेंज क्या बोला जाता है? Secondary market, primary market, money market, secondary market, money market. तो उसको क्या बोला जाता है? Secondary market. नेक्स्ट हमारा आता है which of the formula of calculating डेप्ट service coverage ratio. डेप्ट सर्विस कवरेज रेशियो क्या है? Profit after tax, depreciation plus net plus non cash expenses divided by preference, dividend, interest, replacement, repaying obligation. C is the right answer. Next है which of the following is a regulatory function of Stock Exchange Board of India? Laying fee and other charges, carrying out process at undertaking measures thus develop of capital market, undertake steps of investor product, training of intermediaries of securities. जो रेगुलेटरी फंक्शन पूछा इसने, तो रेगुलेटरी वो क्या करता है, क्या करता है? फीस चार्ज करता है, fees levying fees and charges carry out for the purpose of act. 1 is the right answer. Main focus of marketing concept, marketing concept का मेन फोकस क्या होता है कि सबसे पहले क्या होगा, कस्टमर की नीड को सेटिस्फाई करना। शॉपिंग प्रोडक्ट क्या है? मेडिसिन है, रेयर कलेक्शन ऑफ आर्टवर्क है, न्यूज़पेपर क्या है? Shopping product, television is the shopping product. 60 number question क्या बोला है, which of the following are two components of brand. Brand कल भी आपने देखा था, ब्रांड का मतलब है ब्रांड नेम और ब्रांड मार्क। क्या है? ब्रांड नेम और ब्रांड मार्क। कल भी आपने देखा था ये, जब आपका रिवीजन करवाया हुआ था तो उसमें भी स्पेसिफाई दिया हुआ था ब्रांड नेम मतलब ब्रांड मार्क। नेक्स्ट है एक कार मैन्युफैक्चरर ऑफर सेल्स पर्टिकुलर कितने का, ten lakh rupee, ten thousand less limited period in which of the following sales promotion activity. तो वो क्या कहलाएगी? Discount, rebate, quantity gift, usable benefit. तो उसको हम क्या बोलते हैं?
रिबेट। क्या बोलते हैं? रिबेट। रिबेट का मतलब कि जो डिस्काउंट है ऑलरेडी कैलकुलेट करके दी हुई है उसको बोलते हैं हम रिबेट। अगर हमें लिस्टेड प्राइस पे कैलकुलेट करनी पड़े तो उसको बोलते हैं डिस्काउंट। और किसी क्वांटिटी गिफ्ट, अगर किसी चीज के साथ कोई प्रोडक्ट हमें फ्री में मिले, क्वांटिटी, प्रोडक्ट कॉम्बिनेशन नहीं है, क्वांटिटी गिफ्ट मिले, मतलब भाई एक बिस्कुट के साथ एक बिस्कुट पैकेट फ्री मिले तो वो हमारा क्या कहलाएगा? Quantity gift. Usable benefit जिस टाइम पीरियड के हमें लिए दिया गया है तो उसी टाइम पीरियड में हमें यूज कर लेना है, वो क्या कहलाएगा? Usable benefit. नेक्स्ट हमारा which of the following is the not condition satisfy and aggregation is order to as a group. Group में कौन सी कंडीशन सेटिस्फाई नहीं होती? The members of a group must not independent है, people must interact with each other है, people must psychology aware about या ऑफ वन अनदर है, people must perceive themselves to be aware है। तो कौन सा होगा इसमें? तो इसमें कौन सी कंडीशन नहीं है? तो the members of a group must not be interdependent, मतलब कि एक दूसरे के ऊपर निर्भर नहीं रहना चाहिए। Which of the following communication network informal, informal में या अनस्ट्रक्चर में देयरफॉर is highly flexible, कौन सा है जिसको हम बोलते हैं क्या चीज? ऑल चैनल नेटवर्क। क्या बोलते हैं? All channel. Leaders are born not made, leader बनाए जाते, जन्म होता है, not made, बनाए नहीं जाते। इट इंडिकेट्स, ये किसने दी है? ये दी है किसने? ग्रेट मैन अप्रोच है। ये कौन सी अप्रोच है? ग्रेट मैन अप्रोच है। Goods that's are falsely claimed to be genuine है, मतलब गलत दिखा करके उसको बताया जा रहा है ज्वाइन, मतलब कि एक जेन्युइन है, तो उसको क्या बोला जाता है? डुप्लीकेट प्रोडक्ट भी नहीं बोलते, सबस्टैंडर्ड प्रोडक्ट भी नहीं बोलते, मिलावटी भी नहीं बोलते, उसको क्या बोलते हैं? सुपीरियर गुड्स। मतलब कि एक कॉपी जिसको बोलते हैं ना, आईफोन की कॉपी आती है, वो क्या है कि बता देते हैं ओरिजिनल, लेकिन वो रहती है कॉपी, जेन्युइन नहीं है। तो अगला बोला कंज्यूमर प्रोटेक्शन 2019। सबसे पहले जिस जो आपका अभी के जो सिलेबस में आ रहा है वो आ रहा है कंज्यूमर प्रोटेक्शन है 2019। 2021 में कुछ स्लैब्स में चेंज हुआ है, वो आपको नहीं देखना है अकॉर्डिंग टू आंसर, मतलब अकॉर्डिंग टू सिलेबस हमें 2019 वाला करना है। अगर आपको पेपर में मिले तो वहां पे आपको स्पेसिफाई गिवन होगा, तो वो आपको निकालना है। तो इसका मतलब कैसे आए, वो आपको देख लेना है, उसमें स्लैब में चेंज है, लेकिन हमें आंसर अकॉर्डिंग टू 2019 दे करके आना है। अगर उसमें स्पेसिफाई मेंशन होगा ही भाई 2021 के अकॉर्डिंग बनाना है तब तो बात अलग है, लेकिन 2019 के अकॉर्डिंग आपको स्लैब बतानी है। इसमें बोला है rupees 1 crore but not exceed 10 crore, तो ये किसकी है? ये है हमारी किसकी? स्टेट कमीशन की। किसकी है? स्टेट कमीशन की। 66 का 2 इज द राइट आंसर। अब चलते हैं 67, according to consumer act protection act 2019 consumer rights, rights बताने, राइट टू इन्फॉर्म होता है भाई, होता है, राइट टू कंज्यूमर एजुकेशन होता है, राइट टू हियर होता है, ये राइट टू एश्योर्ड क्या होता है ये हमें नहीं पता भाई।
In case of these industry the material which have already been extracted, जो पहले से ही निकाल चुके हैं, is use to produce final goods consumption for further process, उसको क्या बोलेंगे? ये प्राइमरी भी नहीं है, टर्सरी भी नहीं है, जेनेटिक भी नहीं है, ये कौन सी है? सेकेंडरी इंडस्ट्री है। वर्ड टू वर्ड लाइन मैंने आपको नोट्स में रिवीजन करवाया था, वर्ड टू वर्ड ये सेंटेंस गिवन है, तो आप लोग देख लीजिएगा। बिजनेस स्टडी का जो आपको एक, ए, शॉर्ट्स नोट्स में रिवीजन करवाया, वर्ड टू वर्ड ये लाइन गिवन है। A person who thought thought is a not a partner in firm, firm में पार्टनर नहीं है, but knowing allow himself represent, मतलब कि अपने आप को वो बता रहा है, पार्टनर नहीं है लेकिन वो अपने आप को बता रहा है, तो नॉमिनल पार्टनर भी नहीं है, एक्टिव पार्टनर भी नहीं है। अब लोग बात कंफ्यूजन हो जाते हैं एस्टोपल में या होल्डिंग आउट में। एक तो होता है पार्टनर है लेकिन चुपचाप बैठा है, क्या है? एक तो बताता है कि पार्टनर है लेकिन चुपचाप बैठा है, लेकिन ये अपने बिहेवियर से नोइंग अलाउइंग हिमसेल्फ, मतलब कि चुपचाप नहीं बैठा है, ये मतलब पार्टनर है भी नहीं लेकिन फिर भी उछलता कूदता घूम रहा है, अपने बिहेवियर से बता रहा है, उसको बोलते हैं पार्टनर बाय स्टोपल। स्टोपल से भी याद रखना है, रुक जा भाई उछले मत, स्टोपल स्टोपल, रुक जा रुक जा रुक जा, मतलब बिहेवियर से बता रहा है। और पार्टनर होते हुए भी वो चुपचाप बैठा रहता है, एज उसके साथ बैठा रहेगा लेकिन वो बताता नहीं है, जताता नहीं है, उसको बोलता है partner by holding out. Holding out मतलब चुपचाप शांति से, कीप आउट मतलब शांति से आपको याद रखना है। मतलब कहने का मतलब एक टेक्निक यूज करना है, स्टोपल मतलब भाई रुक जा, मत बता मत बता, तो वो बिहेवियर से बता रहा है, तो वो क्या कहलाएगा, partner by estoppel. Which of the function is the not international monetary function नहीं है, शॉर्ट टर्म क्रेडिटर इंस्टीट्यूशन है, प्रोवाइडिंग मशीनरी है, acting lands institution of foreign currency है, acting as dispute settlement body है। तो कौन सा नहीं है function? Short term credit institution है, है भाई, एक्सचेंज रेट है, क्या चीज, lending institution of foreign currency नहीं है करंट ट्रांजैक्शंस की। क्लियर है बात? नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोला है, सॉरी इसमें नोट पूछा है ना, नोट नहीं है, डिस्प्यूट सेटलमेंट बॉडी नहीं है, fourth is the right answer. क्या नहीं है, डिस्प्यूट, इसका मतलब सुलझेड़ा करवाना इसका काम नहीं है। इन इंस्ट्रूमेंट डिनोमिनेटेड यूएस डॉलर, क्या आ गया, US dollar issued by the abroad by Indian company, तो वो क्या आ जाएगा, ग्रॉस डिपॉजिटरी रिसिप्ट। और ऐसी इनकम जो यूएस डॉलर है जो केवल अमेरिका में चलेगी वो कहलाएगी अमेरिकन डिपॉजिटरी रिसिप्ट। ये आपके क्वेश्चन है corporate social responsibility as per the company act 2013 specified under which act, ये आएगा शेड्यूल, शेड्यूल किसमें आएगा, सिक्स्थ में या सेवंथ में, जल्दी बताओ।
तो शेड्यूल सिक्स, सिक्स में आता है, बिजनेस स्टडी का पोर्शन है, और इसमें एक से आपसे ये भी पूछा जा सकता है, क्लोज इसका 135 है, और इसमें पूछा आपसे क्या जा सकता है, प्रॉफिट पूछा जा सकता है, इसमें शायद 2 या 3 है, एक बार कंफर्म कर लेना। 2 year of last, 2% of last 3 year profit है, लास्ट एवरेज 3 ईयर प्रॉफिट है, 2% ऑफ लास्ट 3 ईयर एवरेज प्रॉफिट है। ये एक बार आप कंफर्म कर लेंगे ना, बिजनेस स्टडी का पोर्शन है तो एक बार आप देख लीजिएगा। कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी 2% है 3% है, ये मेरे को नहीं पता, एक बार आप कंफर्म कर लीजिएगा। नेक्स्ट उसके बाद बोला है in inflation accounting which of the formula is used to calculate conversion factor under the current purchasing power method. तो कौन सा फॉर्मूला यूज किया जाता है? Price index of current period divided by by price index of history period use किया जाता है। नेक्स्ट हमारा आता है which of the following is the not consequences of non registration firm. Non registration firm को नॉट कॉन्सिक्वेंसेस नहीं है, तो इसका मतलब सिंपल सा है, उसने रजिस्ट्रेशन नहीं करा रखा, रजिस्ट्रेशन नहीं करा रखा था, कॉन्सिक्वेंसेस कौन सी नहीं है, तो इसका मतलब partner of unregistered firm can not legally bind नहीं है। तो fourth is the right answer. Hundi made payable order to fix term, मतलब पेमेंट करेगा, ऑर्डर देगा, धनी लोग है, धनी लोग है, मतलब फिर से उसको ऑर्डर दिया गया है, ऑर्डर दिया गया है मतलब कि फिक्स से ऑर्डर दे दिया, फिर से ऑर्डर दे दिया, फिर से ऑर्डर दे दिया, इसका मतलब याद रखना फिर से फिरमैन फिर से ऑर्डर दे दिया, ऑर्डर देने का मतलब है फिर से फिरमैन जोग मुंदती हुंडी की है। Which of the following is the limitation of e business? E business का लिमिटेशन क्या है? स्पीड है, रिड्यूस रेड टेपिज्म है, लो पर्सनल टच है, मूवमेंट है। तो क्या है, क्या है इसका? Low personal touch. Next है warehouses that are licensed by the government to be expected important goods prior to payment of tax. भाई दूसरे देश से हम सामान लेकर के आ रहे हैं, पहले उसका टैक्स कस्टम ड्यूटी वगैरह भरना पड़ेगा, तब तक वो सामान रखा रहता है, तो उस वेयर हाउस को हम क्या बोलते हैं? बॉन्डेड वेयर हाउस। क्लियर है बात? And enterprises that develop culture caring of for people, environment and commands a high degree of integrity in dealings with other, उसको क्या बोला जाता है? Ethical responsibility enterprises, law abiding enterprises, corporate enterprises, non profit organization, उसको बोला जाता है एथिकली रिस्पॉन्सिबल एंटरप्राइजेस। नेक्स्ट हमारा आता है पर्पस ऑफ रिसर्च एनालिसिस। जो पर्पस है हमारा रिसर्च एनालिसिस का वो क्या है? टैली है, ई पी पी एस है, एस ए पी है, ई आर पी है। तो ये हमारा क्या है? S A P. The accounting voucher prepare for the transaction have multiple debits, multiple credits. जिसके मल्टीपल डेबिट्स हो, मल्टीपल क्रेडिट्स हो, ये बात आप याद रखना, क्योंकि कल परसों मैंने क्वेश्चन डाला था, उसमें पूछा गया था, ऑप्शन गिवन था, मतलब ऑप्शन क्या था, क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, जो मल्टीपल डेबिट है, क्या है, मल्टीपल डेबिट है लेकिन क्रेडिट वन टाइम्स है, तो उसको हम क्या बोलेंगे, उसको बोलते हैं हम डेबिट वाउचर। क्या बोलते हैं, डेबिट वाउचर। क्लियर है बात सबसे पहले। उसके बाद हमारा है मल्टीपल क्या है, क्रेडिट है और डेबिट है एक टाइम्स, उसको बोलते हैं हम क्रेडिट वाउचर। क्या बोलते हैं, क्रेडिट वाउचर। उसके बाद है हमारा मल्टीपल तो डेबिट है और क्रेडिट वन टाइम्स है, और साथ में दिया है मल्टीपल क्रेडिट है और डेबिट सिंगल टाइम्स है, उसको हम क्या बोलेंगे, उसको हम बोलते हैं कंपाउंड वाउचर। क्या बोलते हैं, कंपाउंड वाउचर। क्या बोलते हैं, कंपाउंड वाउचर। क्लियर है बात। और उसके बाद था इसमें पूछा मल्टीपल डेबिट्स है एंड मल्टीपल क्रेडिट्स है, मल्टीपल क्रेडिट मल्टीपल क्रेडिट उसको बोलते हैं जर्नल वाउचर। क्या बोला जाता है उसको, जर्नल वाउचर। क्या बोला जाता है, जर्नल वाउचर। डेबिट वाउचर बता दिया इसको, क्लियर है बात। कंपाउंड वाउचर आपको बता दिया गया, क्लियर है बात। ट्रांजैक्शन वाउचर जिसमें हम सामान उधार परचेज करते हैं तो वो क्या कहलाता है, ट्रांजैक्शन वाउचर। इसका भी आपको दिया हुआ था, आई थिंक वो कम्युनिटी पोस्ट पे डाला हुआ था। तो ये था हमारा एनवीएस का पेपर जो कि आपका ये था। इसमें आपको देखने को मिला होगा केवल दो से तीन क्वेश्चन आपके इलेवन ट्वेल्थ क्लास से बाहर थे, बाकी एज ए टीज जो आपका एनसीईआरटी है उसके अलावा कहीं भी बाहर से नहीं था। तो अकॉर्डिंग टू केवीएस भी आप अपने एनसीईआरटी को करिए, ज्यादा कहीं हाथ पैर मारने की जरूरत नहीं है, सिलेबस को कवर अप कीजिए अकॉर्डिंग टू एनसीईआरटी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Thank you and have a nice day.